जय हिंद एवरीवन। आप पूरे भारत में किसी भी राज्य से हो, अगर आप सिंपल आठ पास या दस पास हो और आपका लंबाई कम है तो आप सभी लोगों के लिए t.a आर्मी की भर्ती आ रही है, जिसके ऊपर पहले भी मैं वीडियो बनाकर आप लोगों को सारी चीज़ें बता दिया हूँ। काफ़ी दिनों से 2019 में ही t.a आर्मी की भर्ती कराई गई थी, मतलब 2019 के पहले t.a आर्मी की भर्ती हर साल कराई जाती थी, लेकिन 2019 के बाद से अभी तक t.a आर्मी का कोई भी भर्ती नहीं कराया गया था, जिससे जितने भी साथी t.a आर्मी का तैयारी ग्राउंड में जाकर करते थे तो उन लोगों का मनोबल एकदम टूट चुका था, वो लोग एकदम अंदर से निराश हो चुके थे और तैयारी भी अच्छे से नहीं कर रहे थे। लेकिन अब आप सभी लोगों को बहुत अच्छे से t.a आर्मी का तैयारी करने का जरूरत है, क्योंकि नवंबर से t.a आर्मी का भर्ती चालू हो जाएगा। और ये जो t.a आर्मी है ना मेरे भाई, मतलब जोन वाइज कराया जाता है, पूरे भारत को चार जोन में बांटा गया है, तो कौन सा राज्य किस जोन में आता है उसके ऊपर पहले ही मैं एक वीडियो बनाकर आप लोगों को सारी चीजें बता दिया हूं, ठीक है ना। इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को जो बताने जा रहा हूं वो सारी चीजें आप लोगों को पता होना चाहिए। और देखो, यही एक ऐसी भर्ती है जिसमें अगर आप सिलेक्शन ले लेते हो तो जिस तरह से इंडियन आर्मी का वर्दी होता है सेम उसी तरह से आपको वर्दी मिलेगा। देखो, आपका आसाम राइफल का वर्दी, इंडिया इंडियन आर्मी का वर्दी और t.a आर्मी का वर्दी सेम होता है, ठीक है ना, मतलब एक ही जैसा होता है। और इन लोगों का जो ट्रेनिंग होता है ना वो भी सेम ही होता है। और पढ़ने लिखने में बहुत अच्छे खासे होते हैं ना, तो वो लोग दौड़ने में उतना अच्छे नहीं होते हैं, वो लोग कभी भी t.a आर्मी में दौड़ नहीं मार पाएंगे। तो जितने भी साथियों का पढ़ाई कमजोर है और वो लोग दौड़ने में अच्छे खासे हैं, हाइट कम है, तो उन सभी लोगों के लिए t.a आर्मी की भर्ती बहुत अच्छा है। देखो, हमारे तरफ से तो जितने भी साथी पुराने वाले थे, मतलब काफी सारे दोस्त दौड़ना चालू कर दिए हैं और मैं खुद दौड़ना चालू कर दिया हूं, ठीक है ना। मुझे तो नीलेश डिफेंस करियर वाले यूट्यूब चैनल पर इंडियन आर्मी वाले भाइयों के लिए क्लास भी कराना पड़ता है, तो वो क्लास कराने के लिए मुझे खुद पढ़ना पड़ता है, देखना पड़ता है कि भाई मतलब प्रीवियस ईयर में किस टाइप के प्रश्न पूछे गए थे, उसको टाइप करना रहता है, तो उसमें मतलब चार पांच घंटे लग जाते हैं मेरे भाई। लेकिन किसी तरह से टाइम निकालकर टाइम को मैनेज करके और मैं खुद दौड़ने जाने लगा हूं, अपना प्रैक्टिस चालू कर दिया हूं, क्योंकि t.a आर्मी का जो जॉब होता है ना बहुत अच्छा होता है मेरे भाई, जो आपका सपना होता है वो भी पूरा हो जाता है और इसका जो सैलरी वैलरी होता है मतलब बहुत सारी चीजें सब कुछ ठीक ठाक होता है। कुछ नहीं कहूंगा, बस यही कहूंगा कि अगर आपका उम्र अट्ठारह साल है या बयालीस साल है, सभी लोग अच्छे से अपना प्रैक्टिस करो, मेहनत करो, दौड़ो, ठीक है ना। क्योंकि t.a आर्मी की भर्ती जब कराई जाएगी ना, हो सकता है अगले महीना में मतलब दस पंद्रह तारीख तक t.a आर्मी का ऑफिशियल नोटिफिकेशन हम लोग के बीच में आ जाए। जो t.a आर्मी का भर्ती कराया जाएगा ना तो उम्र के हिसाब से कराया जाएगा। जिन लोगों का उम्र अट्ठारह से लेकर तीस साल के बीच में रहेगा तो फिर उन लोगों को मतलब अलग दौड़ाया जाएगा। और जिन लोगों का उम्र तीस साल से अधिक रहेगा तो उन लोगों का अलग ग्रुप बनता है। काफ़ी सारे लोग रहते हैं जिन लोगों का बाल वाल झड़ गया रहता है, मतलब जैसे एकदम बूढ़े हो गए रहते हैं, तीस साल से अधिक उन लोगों का उम्र हो गया रहता है आधार कार्ड में, मार्कशीट में, मतलब डॉक्यूमेंट में, तो उन लोगों को अलग दौड़ाया जाता है। ये पूरा हंड्रेड परसेंट मैं आप लोगों को रियल बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो कुछ इस टाइप का दौड़ टी आर्मी में कराया जाता है। तो ये सारी चीजें मैं आप लोगों को आगे बताता रहूंगा। आज मैं आप लोगों को जो बताने जा रहा हूं ना, अगर आप लोग चार पांच वीडियो देखोगे तब जाकर ये सारी चीजें आप लोगों को पता चल पाएगा। ये आर्मी में जो आपका हाइट लगता है एक सौ साठ सेंटीमीटर हाइट लगता है और ये भर्ती सिर्फ लड़कों के लिए कराया जाता है, लड़कियों के लिए ये भर्ती नहीं कराया जाता है। और इसमें कोई भी पहले फार्म नहीं भरना रहता है। टी आर्मी का भर्ती जब निकलता है तो वहां पर अपना पूरा डॉक्यूमेंट लेकर जाना रहता है। तो पहले इसमें ऑनलाइन ऑनलाइन वाला सिस्टम नहीं रहता है, रैली भर्ती होता है, खुली भर्ती होता है। और ये भर्ती अभी परमानेंट है, ऐसा नहीं है कि ये भर्ती चार साल वाली है, ठीक है ना। देखो सबसे पहला डाउट है काफी सारे दोस्तों के मन में कि t.A आर्मी में पेंशन मिलता है कि नहीं मिलता है, तो इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। दूसरा डाउट है कि t.A आर्मी में एनसीसी का छूट मिलता है कि नहीं मिलता है। हमारे बहुत सारे दोस्तों के पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है, तो वो लोग बोल रहे हैं कि भाई t.A आर्मी में एनसीसी का छूट मिलता है कि नहीं मिलता है, तो वो भी मैं आप लोगों को आगे बता रहा हूं। तीसरा डाउट है कि t.A आर्मी में ड्यूटी मतलब कितने दिन का होता है, जो ड्यूटी होता है वो कितने दिन का होता है, ठीक है ना। और छुट्टी जाते हैं तो पैसा मिलता है कि नहीं मिलता है। जैसे काफी सारे दोस्त बोल रहे थे ना कि भाई टी आर्मी में भर्ती हो जाओगे तो छह महीना ड्यूटी करना रहेगा और छह महीना घर रहना रहेगा, और जब आप घर रहोगे तो पैसा नहीं मिलेगा, ऐसा काफी सारे दोस्त बोल रहे थे। तो ऐसा होता है या नहीं होता है ये भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूँ। उसके बाद से यहाँ पर आगे बताने वाला हूँ कि t.A आर्मी में रिलेशनशिप का सर्टिफिकेट बनता है कि नहीं बनता है। जैसे इंडियन आर्मी में भर्ती हो जाते हो तो आपका रिलेशन का सर्टिफिकेट बन जाता है, तो आपके छोटे भाई जो होते हैं भर्ती देखते हैं तो उन वो काफी भर्ती देख लेते हैं और उनको काफी ज्यादा छूट भी मिल जाता है रिलेशन सर्टिफिकेट से। तो t.A आर्मी से रिलेशन सर्टिफिकेट बनता है कि नहीं बनता है इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं। उसके बाद से t.A आर्मी में मतलब ये जो t.A आर्मी है ना, ये कौन से मंत्रालय के अंतर्गत आती है ये भी मैं आप लोगों को बताने वाला हूं। और t.A आर्मी में भर्ती देखने जाने के लिए जो इस साल भर्ती आने वाली है तो इसमें भर्ती देखने जाने के लिए आपको साथ में कौन कौन सा डॉक्यूमेंट तैयार करना पड़ेगा ये भी मैं आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाला हूं। तो सबसे पहले आप लोग डॉक्यूमेंट ही देख लो, क्योंकि मेरा भाई डॉक्यूमेंट देखे रहोगे ना तो अभी टी आर्मी की भर्ती आने वाली है, ये सारा डॉक्यूमेंट आप लोग पहले से तैयार करोगे, नहीं तो कुछ लोग ऐसे बकलोल रहते हैं कि जब भर्ती का नोटिफिकेशन आ जाएगा तो यानी खूब दौड़ेंगे और अपना पैर और मुरका लेंगे, हड्डी उड्डी एकदम तोड़ ताड़ लेंगे और डॉक्यूमेंट डॉक्यूमेंट जल्दी से नहीं बन पाएगा तो एकदम हड़बड़ा जाते हैं। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, अभी से अच्छे से प्रैक्टिस करो। मैं तो आप लोगों को बता दिया हूं, जैसे चार पांच साल बर्बाद की हो वैसे एक दो महीना और बर्बाद कर लो मेरे भाई, एक दो महीना और मेहनत कर लो। उसके बाद में आप लोग अगर भर्ती दो में नहीं कराई जाएगी ना, तो मैं आप लोग से कभी नहीं बोलूंगा कि टी आर्मी का तैयारी करो। यहाँ तक उम्मीद है कि हंड्रेड परसेंट टी आर्मी की भर्ती नवंबर में कराई जाएगी, नवंबर से चालू हो जाएगी, ठीक है ना। अब यहाँ पर देखो कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आप लोगों को तैयार कर लेना है। तो आप लोगों को अपना दस और बारह का मार्कशीट तो मतलब तैयार कर ही लेना है, वो तो रहेगा ही रहेगा। उसके बाद से निवास प्रमाण पत्र, जैसे जोन के हिसाब से होता है ना, तो ऐसा नहीं है कि दूसरे राज्य का भर्ती है और मतलब दूसरे राज्य के लोग भर्ती देखने जा रहे हैं, तो निवास प्रमाण पत्र वहाँ होना जरूरी होता है। निवास प्रमाण पत्र भी बनवा लेना है। इसके साथ साथ जाति प्रमाण पत्र भी नया वाला बनवा लेना, अगर ज़्यादा पुराना होगा ना तो उसको साइड में रख देना, नया वाला आय जात और निवास है तीनों आप लोग बनवा लेना, मतलब एक हफ्ते में ये बन जाता है, ठीक है ना। दो तीन सौ रुपया लगेगा इसको बनवा लेना। इसलिए आपको क्या करना पड़ेगा, पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए जहां पर ऑनलाइन होता है वहां पर आपको अपना आधार कार्ड और फोटो ले जाना है और बोल देना है कि पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट के लिए ऑनलाइन करना है, तो वो लोग ऑनलाइन कर देंगे। उसके बाद से एक दो हफ्ते में आपका पुलिस कैरेक्टर सर्टिफिकेट बन जाएगा। तो ये आप लोगों को तैयार कर लेना है, पहले से बनवा लेना है। फिर बीस फोटो तो वो तो जब भर्ती देखने जाओगे तो उस टाइम मतलब बनवा लोगे, सही रहेगा। अगर आपके पास एनसीसी का सर्टिफिकेट है या स्पोर्ट्स का सर्टिफिकेट है तो ये भी आप लोगों को रख लेना है। उसके बाद से ग्राम प्रधान द्वारा छह माह के भीतर जारी किया गया विवाहित और वो अविवाहित प्रमाण पत्र। इंडियन आर्मी में तो मतलब विवाहित प्रमाण पत्र नहीं लगता है, लेकिन ये जो टी आर्मी है ना, इसमें जिन लोगों का शादी हो गया रहता है, विवाह हो गया हो गया रहता है, तो वो लोग भी भर्ती देखने जाते हैं, तो उन लोगों को भी अपना विवाहित प्रमाण पत्र बनवाना पड़ेगा। तो वो तो जब वो लोग भर्ती देखने जाएंगे तो बनवा लेंगे, ठीक है ना। उसके बाद से पैन कार्ड और, और आधार कार्ड आपके पास होना चाहिए। तो इतना डॉक्यूमेंट आप लोगों के पास होना चाहिए, इसके अलावा दूसरा कोई डॉक्यूमेंट नहीं लगता है, ठीक है ना। मिलता है कि नहीं मिलता है तो t.a आर्मी का सर्विस पूरी करने पर आपको पेंशन मिलता है, ठीक है ना। अभी जो नई भर्ती आने वाली है तो देखते हैं उसमें क्या नियम कानून देखने को मिलता है। लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में जो लोग t.a आर्मी में भर्ती हो चुके हैं, जो लोग सर्विस कर रहे हैं, तो उन लोगों को पेंशन मिलेगा, ठीक है ना। तो ये डाउट आप लोगों का क्लियर हो गया कि t.a आर्मी में पेंशन मिलता है कि नहीं मिलता है। दूसरा बात है कि t.a आर्मी मतलब किस मंत्रालय के अंतर्गत आती है, तो मेरे भाई ये भी आपका रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आती है। जैसे इंडियन आर्मी, इंडियन नेवी और इंडियन एयरफोर्स, ये तीनों का तीनों आपका रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है, ठीक है ना। और साथ ही साथ जो आपका t.a आर्मी है ना, वो भी आपका रक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आता है। उसके बाद से t.a आर्मी में एनसीसी का छूट मिलता है कि नहीं मिलता है ना, पहले एनसीसी का छूट नहीं मिला है, अब आगे देखते हैं क्या होता है। अभी तक जो t.a आर्मी का भर्ती हुआ है तो उसमें एनसीसी का छूट नहीं मिला है। ये मैं अपने कुछ दोस्तों से भी पूछा था, काफ़ी सारा जानकारी इकट्ठा करने के बाद ये मैं आप लोगों को बता रहा हूँ। t.a आर्मी में इसलिए नहीं छूट मिलता होगा क्योंकि t.a आर्मी में बहुत उम्र उम्र के लोग भर्ती देखने जाते हैं और बहुत ज़्यादा लोग भर्ती देखने जाते हैं और सीट बहुत कम रहता है, वैकेंसी बहुत कम रहता है। अस्सी नब्बे वैकेंसी रहेगा एक राज्य के लिए, उधर अस्सी नब्बे से ज़्यादा तो एनसीसी वाले ही चले जाएंगे, तो फिर इन लोगों को छूट मिलेगा। तो फिर मेरे पास भी एनसीसी का सर्टिफिकेट है, मैं भी एनसीसी सी होल्डर हूँ, तो भाई काफ़ी सारे लोग बस एनसीसी वाले ही भर्ती होंगे, तो शायद इसीलिए एनसीसी का छूट नहीं मिलता है। अब आगे देखते हैं क्या होता है, आगे अगर मिलेगा तो मैं आप लोगों को बता दूंगा। अब आगे टी आर्मी का जो ड्यूटी होता है कितने दिन का होता है और छुट्टी कितना होता है, छुट्टी पर पैसा मिलता है कि नहीं मिलता है, तो ये भी आप लोग जान लो। जैसे अठारह बीस साल पहले जो लोग टी आर्मी में भर्ती हो जाते थे तो वो लोग छः महीना ड्यूटी करते थे और छः महीना घर रहते थे। तो जब वो लोग घर आ जाते थे ना तो सैलरी नहीं मिलता था, जब वो लोग ड्यूटी करते थे तो सिर्फ वही सैलरी मिलता था। लेकिन फिर से अभी पंद्रह बीस साल हो गया, वो सारा जो पुराना वाला नियम कानून था ना वो बदल दिया गया है। ऐसा नहीं है कि अभी मतलब वही होगा, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अभी जिस तरह से इंडियन आर्मी में होता ना सेम उस तरह से होगा। जितना इंडियन आर्मी वालों को जैसे परमानेंट फौजी रहते हैं, जितना उन लोगों को मतलब छुट्टी मिलता है उतना t.a आर्मी को भी छुट्टी मिलेगा, और छुट्टी मिलेगा तभी भी आपको सैलरी मिलेगा। अगर मान लो साल भर में नब्बे दिन का छुट्टी मिल रहा है, तीन महीने का छुट्टी मिल रहा है, तो छुट्टी का भी सैलरी आप लोगों को मिलेगा। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए, पहले नहीं मिलता था लेकिन अभी प्रेजेंट टाइम में मिलेगा, सारी चीजें मिलेंगी जो इंडियन आर्मी को मिलता है, ठीक है ना। कहते हैं t.a आर्मी में जो लोग भर्ती हो जाते हैं तो उन लोगों के भाई का रिलेशन सर्टिफिकेट बनता है कि नहीं बनता है। मेरे भाई अगर आप इंडियन आर्मी में भर्ती हो जाओगे ना तो आपके छोटे भाई का रिलेशन सर्टिफिकेट बनता है, लेकिन अगर आप t.a आर्मी में भर्ती हो जाओगे ना तो आप अपने बड़े भाई का भी रिलेशन का सर्टिफिकेट बनवा सकते हो और जो छूट मिलता है वो छूट ले सकते हो, ठीक है ना। तो यही सारी चीज़ें हैं, जो कुछ भी मैं पता किया था वो सारी चीज़ें मैं आप लोग को बता दिया हूँ। अगर आपके मन में अभी भी कोई डाउट होगा तो आप लोग कमेंट करके पूछ सकते हो। और देखो यार t.a आर्मी का तैयारी आप लोग सीरियस होकर करो, क्योंकि मुझे मतलब जहां तक पता चला है कि नवंबर में भर्ती कराई जाएगी, तो वो सारी चीज़ें मैं आप लोगों को बताया हूँ। अपने तरीके से मेहनत करते रहो, अच्छे से मेहनत करो। काफ़ी सारे दोस्त कंपनियों में काम करने लगे हैं जो लोग t.a आर्मी का तैयारी करते थे, तो उन लोगों को, वो लोग जहां पर भी है वहां से उन लोगों को प्रैक्टिस करना चाहिए, ठीक है ना। बाकी आगे जो कुछ भी देखने को मिलेगा मैं आप लोगों को बता दूंगा। आप लोग मेरे Teligram Channel से भी जुड़ जाना, मेरा Teligram Channel Nilesh Vlogs के नाम से है, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगा और फर्स्ट कमेंट में भी दे दूंगा, तो वहां से आप लोग जुड़ जाना, ठीक है ना। चलो ठीक है, मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।